मिलो न तुम तो हम घब लाएं मिलो तो आख चुराएं ये माना मेरे जाँ कैसी बारात कैसी शेहनाई मेरा दूलहा भी नहीं आया 27 मार्च सन 2000 मुंबई के जहू इलाके में मौजूद एक बंगले में पुलिस पहुचती है पुलिस को खबर मिली है कि बाथरूम में फिसल कर गिरने से एक औरत की मौत हो गई है पुलिस इसे एक एकसिडेंटल डेथ कहकर लाश को पोस्ट मार्टम के लिए भीज देती है पुलिस भी लगभग मान चुकी होती है कि बाथरूम में फिसल कर गिरने से इस औरत की मौत हुई है मगर जब पोस्ट मार्टम रिपॉर्ट आती है तो खुलासा होता है कि इस औरत की मौत फिसल कर नहीं हुई थी बलकि इसे कतल किया गया था पहले इस औरत के सिर पर किसी भारी चीज से एक तेज प्रहार किया गया और फिर गला घौट कर इसे जान से मार डला गया जिस औरत के हत्या हुई थी वो कोई मामूली औरत नहीं थी वो थी हकीकत हस्ते जख्म और हीर रांजह जैसी सुपर हिट फिल्मों की हीरोईन प्रिया राजवन्श तुझको पाना जिंदगी है तुझको घोना मौत है और कुछ इसके सिवा मेरे फसाने में नहीं प्रिया राजवन्ष की हत्या क्यों हुई वो कौन लोग थे जिन्होंने प्रिया राजवन्ष को इतनी बेरहमी से कतल कर डाला ये सारी कहानी आज किस्सा टीवी की स्पेशकश में बया की जाएगी गवा से शराब की पू तक नहीं आ रही योर ओनर ये सब धोंग रचाया गया है क्योंके गवा 31 दिसंबर 1936 को पंजाब के जहलम में टैनाथ फोरेश्ट आफिसर सुंदर सिंग के घर एक बेटी का जन्म हुआ नाम रखा गया वीरा सुंदर सिंग वीरा के जन्म के कुछ है वक्त बाद सुंदर सिंग का तबादला शिमला में हो गया लहाज़ा वो अपने परिवार को लेकर शिमला आ गए वीरा और उनके दोनों भाईयों कमल जीत वा पदम जीत का बचपन शिमला में ही गुजरा शिमला से ही वीरा की स्कूलिंग हुई और शिमला से ही वीरा ने कोलेज की पढ़ाई भी पूरी की कोलेज्च के दिनों से ही वीरा को नाटकों में काम करने का शोक लग गया था और वो अंगरेजी नाटकों में खुब हिस्सा लेती थी एक दफा एक नाटक के चलते ही वीरा को चंडिगर जाना पड़ा था वो नाटक देखने देवानंद की भावी यानि चेतन आनंद की पतनी उमा आनंद भी आई थी उमा आनंद खुद भी किसी जमाने में एक्ट्रिस थी चेतन आनंद की पहली फिल्म नीचा नगर में उमा आनंद ने माया का केरेक्टर प्ले किया था एक्टिंग के अलावा उमा आनंद कहानी लेखन भी करती थी देवानंद की फिल्म टैक्सी ड्राइवर की कहानी उमा आनंद ने अपने देवर विजे आनंद के साथ मिलकर लिखी थी चंडीगड में हुए उस नाटक में उमा आनंद को वीरा की एक्टिंग बहुत पसंद आई थी नाटक खत्म होने के बाद उमा आनंद ने वीरा को अपने पती चेतन आनंद का काड़ दिया और उनसे मुंबई आकर चेतन सहब से मिलने को कहा उस वक्त उमा आनंद को कहा पता था कि यही लड़की एक दिन उनके पती की महबूबा भी बनेगी खैर उमा आनंद के बुलावे पर वीरा चेतन आनंद से मिलने मुंबई जाती उससे पहले ही उनके पता सुंदर सिंग का तबादला लंडन में हो गया इसलिए उस वक्त वीरा चेतन आनंद से ना मिल सकी वो अपने पता के साथ लंडन चली गई लंडन जाकर वीरा ने रोयल अकेडमी ओफ ड्रमेटिक आर्ट्स यानी राडा में दाखिला ले लिया राडा से एक्टिंग का कॉर्स कम्प्लीट करने वाली वीरा पहली एशियाई महिला बन गई लंडन में भी वीरा ने ठेटर करना जारी रखा वो अंग्रेजी नाटकों में खूब एक्टिंग करती थी लंडन में ही एक लोकल फोटोग्राफर ने वीरा की कुछ तस्वीरें खीची और एक मैगजीन में पबलीश करा दी उन तस्वीरों के जरिये ही वीरा पर नजर प भी फिल्म इंडिस्ट्री में लाए थे ठाकुर रनबीर सिंग ने वीरा को दा लोंग ड्यूल नाम की एक अंग्रेजी फिल्म में काश्ट कर लिया हाला कि वो फिल्म कभी पूरी नहीं हो पाई फिर ठाकुर रनबीर सिंग की सलहा पर ही वीरा ने अपनी वही तस्वीरें भारत में चेतन आनंद के पास भेज दी जो उन दिनों हीर रांजा फिल्म के लिए एक नए चेहरे की तलाश कर रहे थे। वीरा की तस्विरें देखते ही चेतन आनंद ने तै कर लिया कि यही लड़की उनकी फिल्म में हीर बने गी। चेतन आनंद ने वीरा को संदेश भिजवाया की तुरंत बॉम्बे आ जाओ। वीरा भी फोरण लंदन से बॉम्बे आ गई। वीरा से मिलकर चेतन आनंद बहुत खुश हुए। इत्वाक से उस वक्त तक हीर रंजह की शूटिंग वो टाल चुके थे और हकीकत की मेकिंग की तैयारियों में जुट गए थे। उन्होंने वीरा को हकीकत फिल्म में काश्ट कर लिया और उनका नाम वीरा से बदल कर प्रिया राजवश कर दिया। हकीकत फिल्म की शूटिंग के दोरान ही चेतन आनंद और उनकी पतनी उमा आनंद के रिष्टे बिगड़ गए दो बेटों। केतन और विवेक के होने के बावजूद चेतन आनंद और उमा आनंद अलग हो गए हाला कि उनका तलाक कभी नहीं हुआ था। उमा आनंद से अलग होने के बाद चेतन आनंद ने वीरा जो अब प्रिया राजवन्ष बन चुकी थी उनके साथ हीर रांज़ा की शूटिंग शूरू कर दी और हीर रांज़ा की शूटिंग के दोरान ही चेतन आनंद और प्रिया राजवन्ष एक दूसरे के करीब आ गए यो तो इन दोनों की उम्र में 16 साल का फर्क था लेकिन इस फर्क की इन्होंने जरा भी परवाह नहीं की बिना शादी किये ही चेतन आनंद और प्रिया राजवन्ष साथ रहने लगे यानि लिव इन रिलेशन में आ गए साल 1970 में हीर रांजह जब रिलीज हुई तो इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जबरदस्त प्रदरशन किया ये फिल्म उस साल की ब्लोकबश्टर फिल्म बन गई प्रिया राजवन्ष के पास फिल्म इंड़स्टरी से धेरों फिल्मों के ओफर साने लगे बिमल रॉय और रा तो प्रिया ने भी कभी किसी और फिल्म में काम नहीं किया हीर रांजह के बाद प्रिया ने चेतन आनंद की हिंडूस्तान की किसम हस्ते जखम, साहिब बहदुर, कुदरत और हाथों की लकिरों में काम किया चेतन आनंद ने प्रिया को मुंबई में अलग से एक फ्लैट खर वो बंगले का पूरा ध्यान रखती थी बंगले पर शाम के वक्त अक्सर जमने वाली महफिलों का ख्याल भी प्रिया ही रखती थी प्रिया और चेतन आनंद को देखने वाले यही कहते थे कि दोनों ऐसे रहते हैं मानो पती पतनी हो जबकि चेतन आनंद ने कभी भी प्रिया प्रिया राजवन्ष की जिंदगी शानदार चल रही थी, कि अचानक 6 जुलाई 1997 को 76 साल की उम्र में चेतन आनंद की मिर्त्य हो गई, और इसी के साथ प्रिया राजवन्ष की जिंदगी का सुकून भी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया, वो एकदम अकेली हो गई, यो तो उनका खुद का भी एक फ्रेंड सर्किल था, लेकिन चेतन आनंद की कमी कभी पूरी ना हो सकी, प्रिया हर वक्त मन ही मन हुदास रहने लगी थी, और फिर 27 माच सन 2000 को खबराई की प्रिया राजवन्ष की मौत हो गई है, कहा गया की प्रिया राजवन्ष चेतन आनंद के ब प्रिया राजवन्ष ने खुद कुशी की है, जबकि कईयों ने दावा किया की हार्ट अटेक की वजह से प्रिया राजवन्ष की मृत्य हुई है, कुछ ने तो यहां तक अंदेशा जताय की प्रिया राजवन्ष ने बहुत जादा शराब पी रखी थी, इसलिए वो जल कर गिरने से प्रिया राजवन्ष की मौत हो गई, पुलिस ने लाश को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया, मगर जब पोस्ट माटम रिपोर्ट आई तो पुलिस दंग रह गई, प्रिया राजवन्ष किसी हादसे का शिकार होकर नहीं मरी थी, उनकी हत्या की गई थी, जिस वक्त प्रिया की लाश मिली थी उस वक्त उनके गले पर कुछ निशान भी थे लेकिन तब माना गया था कि ये निशान प्रिया राजवंच की जूलरी की वजह से आये होंगे। मगर पोश्ट माटम रिपोर्ट में खुला सा हुआ की प्रिया का गला जोर से दबाया गया था। पोश्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद पुलिस ने प्रिया की नौकरानी माला चोधरी को हिरासत में ले लिया। माला से पूछताच के दोरान पुलिस ने कुछ ऐसे तीखे सवाल किये कि वो तूट गई। उसने मान लिया कि उसी ने अशोक चिन्ना स्वामी के साथ मिलकर पहले प्रिया की सिर पर जोर से वार किया और फिर अपने दुपट्टे से उसका गला घोट दिया। माला ने ये भी बताया कि प्रिया जान बचाने के लिए बहुत चट पटाई थी लेकिन उन दोनों की ताकत के सामने लगभग बुड़ी हो चुकी प्रिया राजवन्श कुछ ना कर सकी और बड़ी बेदर्दी से प्रिया राजवन्श की सांसों ने उनका साथ छोड़ दिया प्रिया को मारने के बाद उनकी नौकरानी माला चोधरी ने घटना को कुछ ऐसा रंग देने की कोशिश की कि सब को लगने लगे की प्रिया की मृत्यू बाथरूम में फिसलने की वज़ा से हुई है माला ने सोचा था कि अगर प्रिया की मौत को लूट पाट की घटना दिखाय जाएगा तो मामला प्रिया जांच तक पहुँचेगा लेकिन अगर बाथरूम में फिसलने की बात सामने रखी जाएगी तो शायद प्रिया की नौबत भी ना आए मगर महरानी सम्युकता कुमारी की वज़ह से पुलिस तक प्रिया राजवन्ष की मौत की बात पहुँच ही गई दरसल जिस दिन प्रिया राजवन्ष की हत्या हुई थी उस दिन उन्हें महरानी सम्युकता के घर जाना था महरानी सम्युकता का बंगला चेतन आनंद के बंगले के पास ही था और चेतन आनंद की मौत के बाद से प्रिया का अधिकतर वक्त उसी बंगले में ही गुजरता था यानि प्रिया राजवन्ष महरानी सम्युक्ता की पडोसी थी और अच्छी दोस्त भी थी महरानी सम्युक्ता जानती थी कि प्रिया राजवन्ष वक्त की बहुत पाबंद है इसलिए उस दिन जब प्रिया राजवन्ष तै वक्त पर उनके घर नहीं आई तो उन्होंने अपन प्रिया राजवंस से मिलकर उनके आने में हो रही देरी का पता लगा कर आने को कहा। चोकीदार जब प्रिया के घर पहुंचा तो नोकुरानी माला चोधरी ने उससे कहा कि वो तैयार हो रही है थोड़ी देर में पहुंच जाएंगी। मगर काफी वक्त बाद भी जब प्रिया महरानी सम्युक्ता के घर पहुंची ही नहीं तो उन्होंने एक बार फिर से अपने चोकीदार को प्रिया राजवंस से मिलने भीजा। उस वक्त माला चोधरी ने चोकीदार को बताए कि प्रिया बेहोश हो गई हैं। चोकिदार ने जल्दी से ये खबर महरानी सम्युकता को दी ये बात सुनते ही महरानी सम्युकता और उनके परिवार के कुछ लोग प्रिया राजवन्ष को देखने दोड़ पड़े महारानी सम्युक्ता ने जाते ही प्रिया के हाथ पेर रगणने शुरू कर दिये लेकिन उस वक्त तक प्रिया के प्रान पकेरू हो चुके थे तब महारानी सम्युक्ता ने ही पुलिस को इस हाथ से की खबर दी जिससे माला चोधरी की पूरी योजना धरी की धरी रह गई शुरुवाती पोचताच में माला ने पुलिस को बताया था कि प्रिया ने उसे दूद लेने भीजा था वो लोटकर आई तो उसने देखा कि प्रिया बाथरूम में बेहोश पड़ी है उस वक्त पुलिस ने जब बंगले की तलाशी ली थी तो तेन लाख रुपे नकद और प्रिया की काफी जोलरी घर में सलामत मिली थी यानि तब पुलिस भी मान चुकी थी कि माला चोधरी ने किसी गलत इरादे से प्रिया के साथ कोई घटना नहीं की है मगर जब पुश्ट माटम रिपोर्ट सामने आई तो पुलिस की जाच माला से ही शुरू ही शुरुआती बहान बाजी के बाद माला का होसला तूटा और उसने प्रिया की हत्या की बात कबूल कर ली माला ने पुलिस को बताय कि उसने चेतन आनंद के बेटों केतन आनंद और विवेक आनंद के कहने पर अशोक चिन्ना स्वामी जो की केतन आनंद का नौकर था उसके साथ मिलकर प्रिया की हत्या कर दी केतन आनंद ने इस काम के बदले माला चोधरी को मोटी रकम इनाम के तोर पर देने को कहा था और चार हजार रुपे पेशगी भी दे दी थी इतना ही नहीं माला चोधरी जो अपने तीन बच्चों के साथ उसी बंगले में रहती थी उसने पुलिस को ये भी बताया कि चेतन आनंद के बेटे केतन आनंद से उसके अवैद संबंध भी थे माया के एक बालिया बयान के बुते पुलिस ने चेतन आनंद के दोनों बेटों केतन आनंद और विवेक आनंद वा हत्या में शामिल उनके नौकर अशोक चिनना स्वामी को गिरफतार कर लिया चारों को अदालत में पेश किया गया उधर चार अप्रेल सन 2000 को प्रिया राजव राजवंश का अंतिम संसकार भी कर दिया गया फिर लगभग दो सालों तक इस मामले की सुनवाई अदालत में चली प्रिया राजवंश का मुकदमाल रही वकील ने जजज से डिमांड की थी कि इन चारों को सजा मौत दी जानी चाहिए हाला कि कोट ने चारों को उम्र कैद की सजा सुनाई और चुकि केतन आनंद और विवेक आनंद दोनों ही उस वक्त जमानत पर बाहर थे तो पुलिस ने सजा का ऐलान होते ही दोनों को फिर से गरहतार कर लिया जिस वक्त इस केस का फैसला सुनाय जा रहा था उस वक्त प्रिया के भाई कमलजीद सिंग और पदम कमलजीद सिंग भी एक्टर रह चुके थे उन्होंने लगभग 13 फिल्मों में काम किया था जिन में सबसे प्रमुक थी सन ओफ इंडिया और शगुन शगुन फिल्म में कमलजीद की हिरोईन थी उस दौर की बहुत बड़ी और नामी अदाकारा वहीदा रह्मान शगुन फि प्रिया राजवन्स की सगी भवी हैं हाला कि ननद प्रिया राजवन्स से वहीदा रह्मान के तालुक अच्छे थे कि बुरे इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता जिस साल प्रिया राजवन्स की मौत हुई थी उसी साल यानि सन 2000 की नवंबर में उनके बड़े भाई और वहीदा रह्मान के पती वह पूर्व अभिनेता कमल जीत की भी मौत हो गई थी खैर आप लोगों के जहन में सवाल उठ रहा होगा कि चेतन आनंद के बेटों केतन आनंद और विवेक आनंद ने प्रिया राजवन्स की हत्या क्यों कराई थी तो इसका जवाब चेतन आनंद का वही बंगला है जिसमें प्रिया राजवन्स की हत्या की गई थी दरसल चेतन आनंद मरने से पहले इस बंगले को तीन हिस्सों में बाट कर गए थे दो हिस्से अपने दोनों बेटों केतन और विवेक के नाम और एक हिस्सा अपने प्रेमी का प्रिया राजवन्स के नाम चोंकि प्रिया राजवंच ने कभी किसी और प्रोडूसर की फिल्म में काम नहीं किया था, तो वो फाइनेंशली पूरी तरह से चेतन आनंद पर निर्भर थी। चेतन आनंद की मौत के बाद प्रिया को अपने भविश्य की बहुत फिक्र होने लगी थी। उनके पास इतनी सेविंग्स नहीं थी कि वो अपना जीवन बिना किसी फिक्र के गुजार सकें। इसलिए वो चेतन आनंद के बंगले का अपना हिस्सा बेच कर लंदन शिफ्ट होने का प्लान बना रही थी। कहा जाता है कि प्रिया राजवन्ष ने अपना हिस्सा बेचने की बात एक प्रोपर्टी डिलर से कर भी रखी थी। लेकिन चुकि उस वक्त बंगले की सही कीमत नहीं मिल रही थी तो वो एक मुफीद ग्रहक के इंतिजार में थी। मगर केतन आनंद और विवेक आनंद किसी भी सूरत में प्रिया राजवन्ष को उस बंगले में हिस्सा देने को तयार नहीं थी। इसलिए जब उन्हें पता चला कि प्रियाराजवन्श अपना हिस्सा बेचने की तैयारी कर रही हैं तो उन्हें प्रियाराजवन्श को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया और फिर नौकरों की मदद से उनकी हत्या करा दी। हाला कि वो पकड़े गए और उन्हें सजा भी हुई लेकिन सजा होने के बाद भी दोनों जेल से बाहर हैं दर असल जब हत्यारों को उम्रकैद की सजा सुनाई गई तो उन्होंने इस सजा के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील कर दी और लगभग चार महीने बाद यानि नवंब लगा दिया गया इस मामले की सुनवाई अभी तक पूरी नहीं हुई है और केतन आनंद वा विवेक आनंद दोनों जेल से बाहर हैं